तू सवाल सिप करेगा जमातियों से क्य는데 दों मुसल्मान करने से अभी सुनेगा कर दू फोन में ना नीसा को जाएगा तेरा मेरा को anticipating लिक्सान े ने अब प्लिए बुए बोले बुम मैं ना नाईव ने लगारा है जवाब हमारे भारत में मेंस्ट्रीम मीडिया के कुछ पत्रकार एक ही समुदाय को बार-बार टार्गेट करते हैं वैं देश में आए संकट पर बात करने की बजाए नफरत फैलाने वाले मुद्धों पर ही बात करते रहते हैं आज हम बात कर रहे हैं न्यूस नेशन के वरिष्ट पत्र का दीपक चुरसिया जी की वैं अब तक हिंदो मुसलिम जैसे मुद्धों पर ही डिबेट करते हैं वैं अकसर अपनी डिबेट्स में सरकार के साथ खड़े दिखाई देते हैं इनकी डिबेट्स में जब कोई नेता सरकार के खलाफ पोलने लगता है तो दीपक जी उन पर भड़कना शुरू कर देते हैं और उन्हें पोलने नहीं देते जिससे तंग आकर वैं नेता दीपक चुरसिया की अच्छी क्लास लगाते हैं ऐसे ही कुछ वीडियोस पर हम आज बात करेंगे जब दीपक चुरसिया को सरकार की पैरवी करना महंगा पड़ा हाल ही में मुलाना साथ और तबलीगी जमात के मुद्धे पर न्यूस नेशन में हो रही टिपेट में जब दीपक जी ने एजास खान से मुलाना पर सवाल किया तब एजास खान ने करोना फैलाने के लिए सरकार को दोशी बताया तब ही दीपक जी बीच में बोलने से शुरू हो गए इस पर एजास खान भड़क उठे और उनको चुप करवा दिया कि दरकार से तुझे ये सवाल करना पड़ेगा पहले तो मैं अल्ला का शुक्र मना लूँ कि या अल्ला तेरा लाख लाख शुक्र है कि जो रिपोर्टर मुझे बोल रहा था कि मैं डी गरेट का एक्टर हूँ आज वो मेरी इतनी इंतिजार कर रहा था लाइब पे लेने के लिए तो ये तेरा शुक्र है मेरे रभ मेरे लाख लाख शुक्र है मेरी इस दहस में मैं हर को अमंत्रित करता हूँ मेरे सबसे बड़े आलोजिकों को भी आमंत्रित करता हूँ आरे अभी सुनेगा के रख्डू फोन में, नुकसान हो जाएगा तेरा, मेरा कोई नुकसान में, भोले बोले उसमें से सिर्फ पाकिस्तान और हिंदू मुसल्मान और बाबरी मजजित और राम मंधीर पे तीरी बहस है। तो एकदम नला रिपोर्टर है लेकिन फिर भी और मीडिया के सारे रिपोर्टर अल्ला ने इज़त दी। 2019 के इलेक्शन के समय दीपक जी ने राहुल गांधी का इंटर्व्यू किया जिसमें दीपक जी ने राहुल गांधी से GST के मुद्दे पर सवाल किया और मोदी जी का जिकर भी किया। तब ही राहूल गांदी ने इस पर पलटवार किया, आप ये भी ज़रा देखिए। जो कागज था उनके हाथ में उसमें जवाब लिखा हुआ था या नहीं लिखा था राहूल जो नोट शीट पर उनकी कविता लिखे हुए थी जो उनकी नोट शीट थी जो उनके हाथ मतलब उन्होंने लिखा था जिस पर questions लिखे हुए थे तो तो पूरे इंटरनेट ने कि जो पूरा इंटर्वीव हुआ था तब प्रधानमंत्री जी ने किसी भी नोट पैट को अपने रिफरेंस के दौर पर नहीं लिया था चुकि यह बात उठी है और और दूसरी बात आप ऐसे करें इसको आप एडिट करना चाहते हैं इसको एडिट करना चाहते हैं इसको दिल्ली एलेक्शन और केजरी वाल पर एक डिबेट में दीपक चुरसिया ने AIMIM नेता असीम वाकर से मुस्लिम वोटर को लेकर सवाल किया और मुद्धे को हिंदू मुस्लिम बना कर पेश किया तबी असीम वकार इस पर भड़क उठे और दीपक को सरकार से सवाल ना करने पर लताड़ा मुसल्मानों का अस्तेमाल कुछ राजनेतिक दलों ने मातर वोट बैंक के लिए क्या है और अब उस वोट बैंक को ओवेसी साब यानि AIMIM के अध्यक्षागे बढ़ा रहे अब पहले आप यह बताईए कि क्या जो मैंने बत कही थी क्या 2 करोण नोककली यह नहीं मिलना चाहिए आप और आप निसे लोगों के बार राजनिती करने काह कर ला हो चाहिए पस्जान के लिए समय कहने पर भाते को कर एंगा इसन बाते के आप मुद्व Is बाते हैं चैसे लिए आप कैसे लिए आ बत्र काई रहे हैं रहेंने जैसा है पर पर देजिए आप पर पर पहस है आप इसे तीक है असी बखार जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्तर शोभी एक जमाई जमाई रोजिंग पर दूसके बार CAA और शाहीन बाग के मुद्दे पर एक डिबेट में तीपक जी ने हिंदू-Muslim करना शुरू किया और इससे मिलते जुलते सवाल डिबेट में मौझूद में महमूद प्राचा से किया मुद्दा हिंदू-Muslim होते देख मैमूद प्राचा ने तीपक पर पलट वार करना शुरू करती है मुसल्मान सबाट को जूट पर लाना, मुसल्मानों का मुद्दा है अब इतना ही टाइम मुझे दे दिजिए अगर आप गोधी मीडिया नहीं हो जवाब दीजिए अगर आप अमिच्छा से ओर्डर नहीं ले रहे हो अभी भी फॉन पर अमिच्छा आपके साथ नहीं है जवाब देने दीजिए ना देने दीजिए मैं तो कहाई आप गोधी मीडिया नहीं हो जवाब देखिये दोने फॉन अमिच्छा जी नहीं कई बारी जो मुसल्मानों को कहता है कि हम आर लो जैसे क्लाइंड भी मिलना बंद हो जाएंगे आप को चंद्रशेकर रावन जैसे क्लाइंड भी मिलना बंद हो जाएंगे अम्युआ कि नौकरी की चिंता करिया और मैं जैसा पत्रकार हूं अपने अपने देश के लिए खीगो इंडिया न्यूस पर JNU की मुद्धे पर एक डिपेट में तीपक चुरसिया ने कनहिया कुमार से सम्विधान पर सवालों में उल जाने की कोशिश की पर खनहिया ने एंकर को इसका पलट चुवाप दिया उसते हैं इसते हैं अब दिया यह हैं आपको पता है कि जब माझ송 से मुटिद बनाया है शवाल mriden म्मौन नर्च पिल्छ कर ने मुटिद अमान की जानाuir में और वेला मग्स本 और आ जाता हूं मगदूर बढ़ता गुना जी यह नियु तो सेक्ट्योर क्या मुझे आप उचाता संक्या जेच्छ है आप अगर इंट्रिस्टेड है बात को सुनने में तो सुनिए लेकिन अगर आप किसी खास बिचारधारा के लिए काम कर रहे हैं और पतरकार के हैं और पतरकार यह थे दीपक जी ध्वारक की जारी डिबेट्स के कुछ नमूने दीपक जी कि डिबेट जारातर हिंदू मुस्लिम के मुद्धे पर होती है वे मजदूरों की परिशानियों पर बात क्यों नहीं करते वे बढ़ती महेंगाई पर सवाल क्यों नहीं करते वे बेरोजगारी पर बात क्यों नहीं करते यह मुद्धे भी जरूरी है एक आम आदमी की जिंदगी में इसके बारे में तो आप दीपक चुरसया खुद ही बत आ सकते हैं कि वो इन सब मुतों के बारे में क्यों नहीं बात करते पर हम उमीद कर सकते हैं कि ये आगे जाकर सरकार से सवाल करना भी शुरू करेंगे Bureau Report Punjab Today TV